हेलो फ्रेम्स आप लोगों में से बहुत से लोग कॉमेंट कर रहे थे सर एजुकेशन चैनल से हम एक मिलियन भ्यूज पर कितना पैसा अर्ण कर सकते हैं बहुत से लोग ये भी कॉमेंट कर रहे थे आप टेकनिकल चैनल से एक मिलियन भ्यूज पर कितना पैसा कमाते हैं आज की इस वीडियो में हम पूरे डिटेल में बात करने वाले हैं और मैं आपको लाइफ प्रूप के साथ दिखाऊंगा, ठीक है कोई भी छुपाने वाली बात नहीं है फिलाला वीडियो के स्टार्ट करते है तो सबसे पहले मैं आपको अपने एजुकेशन चैनल का अरनिंग बताओंगा, ठीक है एजुकेशन चैनल पर कैसा अरनिंग होता है तो एजुकेशन चैनल को मैं ओबन कर लेता हूँ Simply Analytics में क्लिक करने के बाद कुछ ही इस ततरह का interface आ जाता है, ठीक है तो मेरा जो एक मिलियन भीव है ना ये लगबग एक साल में एक मिलियन भीव है चुकि मैं आपको बदा चुका हूँ मैं हमेशा वडियो अपलोड नहीं करता हूँ ठीक है तो एक साल में आप यहाँ पर देख पा रहें कि 9,62,800 भीव है ठीक है तो मान लेते हैं ना लगबग एक मिलियन है ठीक है और लगबग एक मिलियन भीव में 402 डॉलर ऑ्रमिंग भी हुआ ठीक है इसे हम इंडियन रुपीज में कंवर्ट करतें तो सिंप्ल मोनेटाइशन में चला जाएंगे में शैटिंग में चला जाएंगे शेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर देखे US dollar है तो यहां से हम Indian currency को अराम से select कर लेंगे तो देखे यहां पर Indian rupees लिखा हुआ है simply हम Indian rupees में click करेंगे step में click कर देंगे फिर से हम analytics में चले जाएंगे जैसे हम analytics में चले जाएंगे तो आप यहां जो हमाना अर्निंग 100 करेंगा ना वह यहां पर देखे रुपीज में 100 करेंगा यानी जो हमारा 10 दिन में जो अर्निंग हुआ है जो च्यासट सो रुपए अर्निंग हुआ है 11 तारिक से लेकर लगभग 20 तारिक तक तो फिलाल हम क्या करते हैं 365 दिन का करेंगे चुकि 365 दिन में लगभग एक मिलियन व्यू है देखिए 9,62,000 है और उसमें अर्निंग मुझे 31,618 रुपए हो गया है जो कि आपके सामने है और ये काफी अच्छा रुपए है टिक है टेकनिकल चैनल पर इतना आप कभी भी अर्न नहीं कर सकते हैं जो कैसान चैनल का RPM एंड CPM होता है काफी हाई होता है मेरे भाई आपके सामने प्रूफ है मैं आपको अब दिखाता हूँ कि टेकनिकल चैनल पर हम इतना ही भीयूज पर कितना कमा सकते हैं, to chalily, मैं आपने technical channel को उपन करता हूं, technical channel को उपन करने के बाद, analytics में क्लिक करणा है, जैसे मैं analytics में click करूंगा तो देखिए यहाँ पर मुझे जो 28 दिन में कमाई हुआ है चुकि यहाँ भी मैं अभी regular नहीं हूँ ठीक है 4-5 दिन में एक वीडियोज अप्लोड करता हूँ तो यहाँ पर देखिए 40 डॉलर का मुझे लगभग कमाई हो चुपा है और भीउज देखिए कितना आया है 1,11,500 भीउज में मुझे 40 डॉलर मिला है जो कि काफी कम है एजुके सन चैनल में काफी ज़्यादा मिल जाता है इतना है वीउमेटिक है तो फिलाल हम क्या करते हैं सेटिंग में चले जाते हैं और मैं आपको इंडियन रुपीज में कन्वर्ट करके दिखाता हूँ तो देखे जैसा है कि आप यहाँ पर देख सकते हैं 28 दिन में मेरे चैनल पर टूटल 1,11,400 भीउज है और यहाँ पर आप अर्निंग देख सकते हैं 3303 रुप्या है ठीक है और हम फिलाल क्या करते हैं कि बात करते हैं कि 1,000,000 भीउज पर कितना मिलेगा तो यह चैनल लगबग मेरे एक साल पुराना है तो हम क्या 365 दिन करते हैं और 365 दिन में 9,82,000 पर मुझे कितना मिले हैं तो यहाँ पर देख लिजे 26,289 रुपे मात्र मिले हैं और उस पर कितना मिले थे तो आप देख चुके थे कि लगबग 32,000 मिले थे देख सकते हैं कि यहाँ पर 6,000 का डिफरेंस है आई होप आप समझ गये होंगे कि एजुकेशन चैनल पर ज़्यादा कमाई होता है एज केमपरेजन टू टेकनिकल चैनल देखे एजुकेशन चैनल पर ज़्यादा कमाई क्यों होता है तो देखे एजुकेशन चैनल का जो वीडियो होता है वो काफी लंबा लंबा होता है यानि लगवग सारे वीडियो 8 मिनट से ज़्यादा का होता है और चुकी वीडियो आठ मिन्ट से ज़्यादा का होता है इसलिए हम वहाँ पर एक से ज़्यादा एड लगा सकते हैं जबकि टेक्निकल चैनल में आप वीडियो का लेंद नहीं बढ़ा सकते हैं आपका जितना बड़ा टॉपिक हो आप उतना ही में कर सकते हैं और जो हमारे एजुकेसन चैनल है उसमें तो हम दो कोस्तन के जगा पर चार कोस्तन लेंगे तो वीडियो का लेंथ बढ़ जाएगा